तो बच्चों कंटिन्यू करते हैं टैक्सोनॉमिक हायरार्की को। अगली जो कैटेगरी है वो है ऑर्डर। ऑर्डर क्या है? फैमिली के बाद की कैटेगरी है। इसमें हम सिमिलर फैमिलीज को रखेंगे, assemblage of, assemblage of similar families, similar families रखेंगे। यहाँ पे क्या होगा, जो नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टर्स होंगे वो और कम हो जाएंगे, with a few characters in common. तो कुछ कैरेक्टर्स ऐसे होंगे जो कॉमन होंगे, सिमिलर फैमिलीज को रखेंगे इसमें, तो सिमिलरिटी का लेवल और कम हो जाएगा। जैसा कि आप शुरू से पढ़ते आ रहे हो कि एक ही जैसे लगभग है, मिलते जुलते, तो एक स्पीसीज के हैं, फिर सिमिलरिटीज थोड़ी कम है तो एक जीनस में रखे गए, और ज़्यादा सिमिलरिटीज कम है तो एक फैमिली में रखे गए। अब यहाँ पे सिमिलर फैमिलीज को मिला के एक ऑर्डर बनेगा। फॉर एग्जाम्पल टाइगर, लायन, लेपर्ड, इनका जीनस एक ही है, पैंथरा। कैट, इनका जीनस फेलिस, लेकिन इन दोनों की फैमिली कॉमन है, फैमिली फेलिडी। अब इसी के साथ अगर डॉग आ गया मान लीजिए, तो डॉग की फैमिली अलग है, जीनस कैनिस और फैमिली कैनिडी, तो दो अलग-अलग फैमिलीज हैं। लेकिन फैमिली फेलिडी और फैमिली कैनिडी, इनको हमने एक ही ऑर्डर में रखा है और वो है ऑर्डर कार्निवोरा। तो जो कार्निवोरस एनिमल के फीचर होंगे वो इन सब में कॉमन होंगे। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि टाइगर, लायन, लेपर्ड इनका जीनस सेम है, कैट और इन तीनों के जीनस में डिफरेंस है लेकिन फैमिली सेम है, डॉग और इन चारों की फैमिली में डिफरेंस है लेकिन ऑर्डर सेम है, लेकिन ऑर्डर सेम है। तो जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे सिमिलरिटीज का लेवल डाउन होता, कम होता जाएगा। इसी तरह प्लांट में देखें तो दो फैमिलीज हैं, सोलनेसी, इसके बारे में अभी आपने पढ़ा, इसमें धतूरा, टोबैको, सॉरी पोटैटो, ब्रिंजल, ये सब आते हैं। और कॉन्वॉल्वुलेसी, ये दो फैमिलीज हैं, इनको एक ऑर्डर में रखा गया है पॉलीमोनियल्स। और क्या सिमिलरिटी देखी गई है? Floral character placed in order Polemoniales based on similar floral characters. तो फ्लोरल कैरेक्टर्स की सिमिलरिटीज के बेसिस पे इन सबको एक ही ऑर्डर में प्लेस किया गया है, दो फैमिलीज सोलेनेसी और कॉन्वॉल्वुलेसी। इसी तरह दो डिफरेंट फैमिलीज फेलिडी और कैनिडी, इनको एक ऑर्डर में रखा गया है कार्निवोरा। तो group of assemblage of similar families with a few characters in common, तो कुछ सिमिलरिटीज हैं, इसके बेसिस पे एक ऑर्डर में प्लेस कर दिया गया डिफरेंट फैमिलीज को। प्लांट के लिए भी एप्लीकेबल होगा ऐसा और एनिमल के लिए भी एप्लीकेबल होगा। अब ऑर्डर के बाद अगली कैटेगरी आती है क्लास। क्लास क्लास इंक्लूड करता है सिमिलर ऑर्डर। फॉर एग्जाम्पल अभी ऑर्डर कार्निवोरा है, जिसमें ऑर्डर कार्निवोरा, ऑर्डर कार्निवोरा में आपने पढ़ा lion, tiger, leopard, cat, dog, ये सब ऑर्डर कार्निवोरा का मेंबर है। एक ऑर्डर है प्राइमेटा, ह्यूमन, मंकी, गिब्बन, ये सब आ जाते हैं, इंसान और इसके जैसे मिलते जुलते ऑर्गेनिज्म। इन दोनों का ऑर्डर अलग है। अब इनको अगर हम एक साथ प्लेस करना चाहें तो एक क्लास में प्लेस कर सकते हैं और उस क्लास को कहते हैं मैमेलिया। इनमें हो सकता है इनकी फूड हैबिट अलग हो, हो सकता है इनका जो लोकोमोशन है अलग है, बाकी तौर तरीके अलग हैं, बहुत सारे बिहेवियरल चेंजेज है, लेकिन एक चीज़ कॉमन है कि सब में मेमोरी ग्लैंड जरूर होगी। मेमोरी ग्लैंड जरूर है और बॉडी हेयर्स हैं, मेमोरी ग्लैंड जरूर है। तो इसके बेसिस पे किस में रख दिया गया? क्लास मैमेलिया में। तो कॉमन क्लास है मैमेलिया। बाकी बहुत सारे डिफरेंस है, फैमिली अलग है, जीनस अलग है, ऑर्डर तक अलग है, लेकिन क्लास कॉमन है मैमेलिया। तो ये सिमिलर ऑर्डर को इंक्लूड करके चलते हैं क्लास में। रही बात अब शेयरिंग कैरेक्टर की, तो और कम हो जाएंगे। क्लास में जो कॉमन कैरेक्टर होंगे वो और ज़्यादा कम हो जाएंगे। अब इसके बाद जो अगला कॉन्सेप्ट आएगा वो आएगा फाइलम का। क्लास मैमेलिया में यही दो ऑर्डर नहीं है, और भी ऑर्डर्स हैं, ये एग्जाम्पल के लिए बताया गया है आपके यहाँ। अब इसके बाद क्लास मैमेलिया हो गया, सॉरी क्लास के बाद फाइलम या फिर डिवीजन। फाइलम में क्या है कि हम सिमिलर क्लासेस को कंसीडर करते हैं। जैसे अभी आपने पढ़ा कि कई सारे ऑर्डर को हमने मैमेलिया में रख दिया। अभी मान लो फिशेज हैं, एम्फीबियंस हैं, रेप्टाइल्स हैं, मैमल्स हैं, बर्ड्स हैं, ये सब सेपरेट क्लासेस हैं, सेपरेट क्लासेस हैं, ये क्लासेस हैं और इनका एक कॉमन फाइलम है, कॉमन फाइलम है कॉर्डेटा। किस पे बेस्ड है? Presence of notochord. Notochord present है, ये चीज कॉमन है। दूसरी चीज डॉर्सल हॉलो nerve cord, dorsal hollow nerve cord, ये चीज़ कॉमन है। तो इसके बेसिस पे हमने इनको एक ही फाइलम में रखा। अब डिवीजन की बात आती है तो डिवीजन में जैसे प्लांट में एंजियोस्पर्मी और जिम्नोस्पर्मी दो डिवीजन है, लेकिन किंगडम तो दोनों का कॉमन है, है तो प्लांट ही। तो प्लांट के केस में हम डिवीजन को डिवीजन वर्ड यूज करेंगे और एनिमल के केस में हम फाइलम वर्ड यूज करेंगे। अब इसके बाद आखिरी आता है किंगडम, तो किंगडम में तो कुछ ऐसा पढ़ना नहीं है। किंगडम ये हाईएस्ट कैटेगरी है, हाईएस्ट कैटेगरी है। अब इसमें क्या है, जितने भी फाइलम है, मान लीजिए एनिमल्स के सारे फाइलम हैं, ऑल फाइलम्स, इनको एक किंगडम में रख दिया जाएगा, kingdom Animalia, kingdom Animalia. All divisions, जितने भी प्लांट के डिवीजन्स हैं, इनको रख दिया जाएगा किंगडम प्लांटी। तो इस तरह से किंगडम हो गया। तो ये पांचों हायरार्की हो गई आपकी स्पीसीज से लेके किंगडम तक। स्पीसीज से किंगडम की तरफ बढ़ोगे आपको तो सिमिलरिटीज लगातार कम होती जाएंगी, नंबर ऑफ जो शेयर्ड कैरेक्टर हैं वो लगातार कम होते जाएंगे। सिमिलरिटी से क्वेश्चन आता है, उल्टा चलोगे तो शेयर्ड कैरेक्टर बढ़ते जाएंगे। अब इसके बाद आपकी बुक में एक टेबल है, उसको भी हम डिस-, बना के डिस्कस कर लेंगे और, अ, उसके बारे में भी बात कर लेंगे। चार पांच ऑर्गेनिज्म दिए हुए हैं, man, house fly, mango, wheat, सारे दिए हुए हैं, तो इसको हम देखेंगे, डिस्कस करेंगे इसके बारे में। और इसके अलावा कुछ सफिक्स यूज होते हैं, फैमिली के साथ कौन सा सफिक्स यूज होगा, अ, आपका ऑर्डर में कौन सा सफिक्स यूज होगा, क्लास में, थोड़ी-थोड़ी बातें हैं ये छोटी-छोटी, तो इन पे कोई एम्फेसिस ज़्यादा नहीं है, लेकिन देखेंगे, टाइम मिला तो हम इस पे एक शॉर्ट वीडियो छोटा सा पाँच दस मिनट का बना देंगे, कौन सा सफिक्स कहाँ ऐड किया जाता है। तो ये हो गया फाइव किंगडम। अब हम एक टेबल है इसमें वो डिस्कस करेंगे और उसके बाद ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। Thank you.